आप तो खैर कुछ भी जवाब दे देती है ना?
कुछ भी पूछ लें। <laughs>
आपके जवाबात तो पिछले कुछ अरसे में बहुत वायरल हुए।
बहुत वायरल, अल्लाह का वास्ता वो ना पूछिएगा।
नहीं, हमने तो नहीं पूछा आपसे, पब्लिक मेरे ख्याल में।
पब्लिक है, बड़े अच्छे, अब मुझे बहुत अच्छे जवाब देने आ गए,
हाँ आ गए
वाह वाह।
प्रैक्टिस हो चुकी है मुझे उन लोगों को हैंडल करने की।
जी।
आपको सास का किरदार निभाकर ज़्यादा मज़ा कहाँ आया, असल ज़िंदगी में या ड्रामों में? और हमें ये भी बताएं कि असल ज़िंदगी वाली और ड्रामों वाली सास में क्या फ़र्क है?
हम्म
अब ये हमने नहीं पूछा।
था जिस था जिसका इंतजार था जिसका इंतजार वो शाहकार।
मुझे पता था
अभी शुक्र है कि उन्होंने कुछ और नहीं पूछा। हाँ, बड़े एहतियात से पूछा।
कुछ और नहीं पूछा, नहीं उनसे रिलेटेड तो पूछ ही लिया है ना।
नहीं, मगर एहतियात से पूछा।
फिर दोबारा लगाए जरा, मैं सास सास के लफ्ज में खो गई थी।
सबा ने कहा बाउंसर आ गया है। <laughs> दोबारा लगाएं जी।
आपको सास का किरदार निभाकर ज़्यादा मज़ा कहाँ आया, असल ज़िंदगी में या ड्रामों में? और हमें ये भी बताएं कि असल ज़िंदगी वाली और ड्रामों वाली सास में क्या फ़र्क है?
वैसे असल ज़िंदगी में भी जो ड्रामों वाली सास होती है ना, वो असल ज़िंदगी से ही रिलेट कर रही है, कर रहे होते हैं लोग। ये सास बहू के चक्कर जो है ना, हमारे ड्रामे ही हैं कि हमारे घरों के असल टॉपिक सास बहू बेटा चचा फुफ्फी मामा दामाद, यही हमारे प्रॉब्लम्स हैं और यही हम डिस्कस करते हैं।
हम्म और शायद उसकी एक वजह वही है जो आपने कहा ना कि किचन में, यानी कि हमने अपने पूरी फैमिली के तमाम लोगों को मसरूफ़ नहीं किया, शायद,
किचन, हाँ, मसरूफ़ नहीं किया बिल्कुल। तो ये आ, मसले ये हैं, मसले ये
है ना। वो बहू भी चौबीस घंटे घर में है, सास भी घर घर में है, तो फिर उससे
हैं तो वो तो कहते हैं ना, जित्थे दो बर्तन होन वो खड़कनगे,
हम्म हाँ
हाँ।
तो वो तो खटकते हैं भाई। तो असल ज़िंदगी वाली सास, जब आप पहली पहली दफ़ा कोई भी रिलेशन में आते हैं, चाहे वो सास का हो चाहे बहू का हो, तो आपको नहीं इतना पता होता। तो मैं नहीं समझती कि मैं उस असल वाली सास मुझे मुश्किल लगी है या ड्रामे वाली। असल ज़िंदगी तो ज़ाहिर आपके साथ जुड़ी हुई होती है। तो अब मुझे एक्सपीरियंस हो गया कि मुझे रिश्तों को किस तरह से लेकर चलना है। सेकंड टाइम मैं सास बनी हूँ तो मे बी मैं वो गलतियाँ ना करूँ जो मैंने पहले की थी।
ठीक है।
तो हर इंसान अपनी गलतियों से सीखता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि मैंने अपनी गलतियों से बहुत सीखा है और इंसान वही अच्छा है, कुछ मुझे सोशल मीडिया ने, तो इंसान वही अच्छा है जो अपनी गलतियों से सीखे, ना कि सामने वाले के बीच में से आप गलतियां निकालें।
हम्म कुछ सोशल मीडिया ने सिखवा दिया आपको, है ना, कि कहने से सीखें। अच्छा, अगर मैं आपसे एक बहुत संजीदा सवाल करूं कि अब आप एक भरपूर तजुर्बे के बाद, ये बिल्कुल सीरियस सवाल है, कि आप क्या समझती हैं कि दोनों को, अब अब मैं आपकी बात नहीं कर रहा ना, आपकी ज़ाती बात कर रहा हूँ, जनरली इतना आपका, अच्छा
हम्म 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 नहीं नहीं, मैं प्रो हो चुकी हूँ, आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको बहुत रियलिटी से करीब जवाब दूंगी।
ठीक है, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जो लोग सीख सकें इससे, आप क्या समझती हैं कि सास को किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, बहू को किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, फ़राइज़ और हुकूक दोनों, या जिम्मेदारियाँ और वो।
हाँ हाँ, देखें, हाँ देखें, बाउंड्रीज जब नहीं होंगी ना किसी भी रिलेशन में तो उसमें बिगाड़ आएगा। आप ज़्यादा मोहब्बतें निछावर कर देंगे और आपको बाउंस में उस तरह से मोहब्बतें नहीं मिलेंगी, थोड़ा सा आपको इग्नोर किया जाएगा, वो भी डिज़ास्टर है।
हम्म हम्म
और आप खामोश रहेंगे या इग्नोर करेंगे तब भी वो चीज़ें नहीं चलती। तो आपको बहुत बैलेंस लेकर चलना पड़ता है।
हम्म हम्म।
या फिर आप
मैं आपकी बात मुकम्मल कीजिएगा, मैं शेर इस पे याद रखें।
हम्म
अजीज़ इतना ही रखो कि जी बहल जाए, अजीज़ इतना ही रखो कि जी बहल जाए, अब इस कदर भी ना चाहो कि दम निकल जाए।
बिल्कुल इतना ही रखो, दम निकल जाए।
वाह वाह।
ये जवाब है मेरे पूरे आप आप ही के सवाल का यही जवाब है।
क्या बात है, क्या बात
हाँ, सेलिब्रिटीज़ के जो इश्यूज़ होते हैं बाज़ औक़ात फैमिली इश्यूज़, वो बावजूद, मैं अब उस बहस में नहीं जा रहा कि क्यों, मगर पब्लिक हो जाते हैं, फिर उसके बाद प्रेशर अब और अब ये ट्रोलिंग और ये सब वो सब कितना इफ़ेक्ट करती हैं इस किस्म की चीज़ें ज़िंदगियों को और रिश्तों को?
बहुत बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं। मैं बहुत इफ़ेक्ट हुई हूँ और हमारा काम भी इफ़ेक्ट होता है, हमारी सेहत इफ़ेक्ट होती है, हमारा हमारे घर डिस्टर्ब होते हैं, बहुत कुछ होता है। लेकिन यही कीमत है जो हम शो बिज़ की पे कर रहे हैं।
हम्म
कहते हैं ना कि इतना पैसा नहीं मिल रहा, हमने कौन से घर बना लिए, हमने कौन सी जायदादें बना ली, लेकिन इससे हमने जो भी कमाया है ना, इसका हमें जो पे करना पड़ा है ना, पे बैक हमें बहुत ज़्यादा करना पड़ता है।
ज़्यादा मशवरा आप क्या देंगी सेलिब्रिटीज़ को कि कैसे इससे बचा जा सके?
हम्म
अच्छा, सेलिब्रिटीज़ को क्या, मैंने ख़ुद को भी मशवरा दिया कि कोई भी, अच्छा चूँकि मेरे सारे बच्चों का भी ताल्लुक़ शोबिज़ से है, तो मैं अपनी मेरी खुशियाँ जो है ना कंप्लीट नहीं होती जब तक कि मैं फैमिली के साथ पिक्चर्स ना लगाऊं। लोग भी कहते हैं और वैसे होता भी है, नज़र भी लगती है, बहुत बहुत लगी है, लेकिन क्योंकि देखने वाले जो इतनी मोहब्बत करते हैं वो भी हमारी फैमिली है, तो हम क्योंकि सभी फैमिली वाले हैं तो हम लोग अपनी चीज़ें डिस्कस कर देते हैं, जो कि बहुत गलत बात है, मैं कर देती हूँ, तो आ, शायद उस वजह से ना ख़राबियाँ बहुत ज़्यादा पैदा होती हैं, तो हमें वो नहीं करना चाहिए।
हम्म हम्म
लेकिन चूँकि अब हमारे तो कमाई के ज़रिए भी सोशल मीडिया हो गया है, अब यूट्यूब से भी कमा रहे हैं, तो आप फेसबुक से भी कमा रहे हैं, और लोग क्या देखना चाहते हैं, हमारी पर्सनल लाइफ को, और जब वो देखना चाहते हैं, उसमें व्यूज़ आते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, पैसे आते हैं, तो हम लोग भी कहते हैं कि चलें इन चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं, इन चीज़ों को दिखाते हैं, और कोई ढकी छुपी नहीं है।
हम्म।
इसकी ख़राबियाँ भी हैं, इसमें पॉजिटिव भी हैं, नेगेटिव पहलू भी हैं, तो वो बस कभी आप पॉजिटिव सोच रहे होते हैं लेकिन उसका रिटर्न आपको नेगेटिव मिल जाता है।
नेगेटिव मिलता है। बढ़ते हैं एक बार फिर Zabardast पब्लिक की तरफ।
मेरा सवाल saba faisal साहबा से है कि मैंने सुना है कि आपके पास इंडस्ट्री की सारी खबरें होती हैं कि कहाँ क्या हो रहा है, किसकी शादी हो रही है, किसकी तलाक हो रही है। ये आप साथी अदाकारों को खबरें सुनाकर कहती हैं कि आगे किसी को मत बताना।
हैं?
नहीं, ऐसा तो वैसे कहीं भी नहीं है।
ਇਹ ਮਰਦਾਂ ਚ ਫੱਫੇ ਕੁੱਟਣਾ ਹੈ।
हाँ, ये ये फुफी वाला काम कर रहा है। नहीं नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है। अब तो किसी से भी कुछ भी ढका छुपा नहीं है। अब तो सोशल मीडिया सब बता देता है किसकी शादी हो रही है किसकी नहीं।
हाँ वैसे अब तो सोशल मीडिया सबसे बड़ी हाँ गॉसिप्स का शौक है कि नहीं है?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं
आपको नहीं है, इधर उधर की खबर नहीं होती ना शेयर करती।
ਐਵੇਂ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਵੇ ਤੇ ਸੁਣ ਲਈਦਾ।
<laughs>
नहीं। वैसे वाकई मुझे ना गॉसिप करने का और ना सुनने का बिल्कुल शौक नहीं।
सुनने का नहीं।
ਹੂੰ।
जी दोबारा बढ़ते हैं Zabardast पब्लिक की तरफ।
सबा जी, आपने अपने करियर का start as a news caster किया था, तो आपको अपने ज़माने की न्यूज़ कास्टर्स की खबरें पढ़ने का अंदाज़ अच्छा लगता था या आजकल की न्यूज़ कास्टर्स का लहजा ज़्यादा बेहतर लगता है?
<laughs> शुक्र
ये तो
ये तो
है नहीं ना क्या मिलते हैं ब्रेक के बाद।
हाँ, ये तो खुद भी वैसे बोल रही हैं।
हाँ ये न्यूज़ कास्टर ही हैं शायद।
नहीं, मुझे तो अपने ज़माने, हाँ ये न्यूज़ कास्टर ही है ना, मुझे तो अपने ज़माने की जो न्यूज़ कास्टर्स थी ना वो पसंद थी।
हाँ पसंद थी।
आजकल तो समझ नहीं आता कि वो एक्टिंग कर रही हैं कि खबरें पढ़ रही हैं।
हम्म
हमारे ज़माने होता था कोई गम की खबर होती थी तब भी हम नॉर्मल होते थे।
मसलन अब चूंकि आप अदाकारा भी हैं, अगर मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूं कि आजकल खुशी की खबर कैसे पढ़ी जाती है?
आजकल तो बस यहाँ से स्टार्ट करते हैं, फिर उसको यहाँ ले जाके फिर ऐसे लेके जाते हैं।
हम्म मतलब स्क्रिप्ट के बगैर अगर आप पढ़ना चाहें।
हाँ, आज हम आपको बताते चलें कि saba faisal के बेटे की शादी हुई और उस शादी में फलां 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 आर्टिस्ट को देखा गया और ये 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 इस तरह की। तो पता नहीं कहाँ लेके जाते हैं कहाँ।
बिल्कुल सही।
यहाँ तो आजकल हर खबर जो है ना ब्रेकिंग न्यूज़ है।
हाँ नहीं
हमारे ज़माने में ब्रेकिंग न्यूज़ होती थी तो बहुत रेयर होता था
जी, खुदा न खास्ता कोई जी हाँ ऐसा
हम्म।
कि ब्रेकिंग न्यूज़ है।
वाक़या हो गया जी हाँ। जी एक मरतबा फिर Zabardast पब्लिक की तरफ बढ़ते हैं।
सुना है सबा जी आप खाने की बहुत शौकीन हैं और अगर सेट पे खाना लेट हो जाए तो आप तूफान बरपा कर देती हैं कि जब तक खाना नहीं आएगा मैं शूटिंग शुरू नहीं करूँगी।
ये इनको कौन खबरें पहुंचा रहा है?
बरपा कर देते हैं।
ये मैं खाने पर कभी भी चीखूं चिल्लाऊंगी नहीं। बहुत मुझे वो आर्टिस्ट अच्छे नहीं लगते जो खाने की वजह से सेट पर ऊंची बोलें या आप स्पॉट बॉय को कुछ कहें, या मुझे बहुत बुरा लगता है।
कभी नहीं आएगा। हाँ कि भाई खाना नहीं आया। हाँ हम्म हम्म
अगर कभी ऐसा होगा तो मैं खुद आराम से अपने ड्राइवर को पैसे दूंगी कि भाई मेरे, या मैं कुछ ऑर्डर कर लूँगी।
मंगवा लिया। हाँ क्या है, वेरी गुड। हम्म हाँ हाँ हम्म वैसे आप खाने की शौकीन हैं?
आजकल आप ऑर्डर करें आपको मिल जाता है सब कुछ। तो ये बहुत, मैं अच्छे खाने की शौकीन हूँ।
ठीक है, मतलब ज़्यादा मिकदार में नहीं खाती।
नहीं नहीं, ज़्यादा मिकदार में, लेकिन अच्छे खाने की शौकीन हूँ मैं।
अच्छा जायका जो है बस वो अच्छा।
हाँ, जायका, क्योंकि मैं बनाती बहुत अच्छा हूँ
अच्छा हाँ
आहा।
तो मुझे खाने में भी जायका चाहिए।
फैसल साहब को क्या चीज़ आपके हाथ की सबसे ज़्यादा पसंद है?
वैसी को
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਲੱਭ ਜੇ।
जो भी बना दूँ उनको अच्छा लगता है। आलू गोश्त बहुत अच्छा, मैं देसी खाने बहुत अच्छे
वाह वाह
ਆਹਾ ਵਾਹ ਵਾਹ।
बनाती हूँ मैं। बिरयानी, निहारी, आलू गोश्त और चिप चिप वाला पुलाव गोश्त का, और
वाह हम्म अरे वाह
बर।
सब सब खाने उन्हें अच्छे लगते हैं।
सब खाना।
गोभी गोश्त, करेले गोश्त।
सुभान अल्लाह क्या कहने।